Hello everyone, this is PRAKSHU and you are watching BIOLEARNUM. As you all can see, आज के हमारे सेशन का टॉपिक है PHYLUM PORIFERA. ANIMAL KINGDOM का पहला फाइलम है, इसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। क्लास इलेवेंथ का ये टॉपिक है। Without any further delay video को शुरू करते हैं। Let's begin. तो क्या है PHYLUM PORIFERA? PHYLUM PORIFERA के अंदर आती हैं SPONGES. पोर बियरिंग एनिमल्स होते हैं। पोर बियरिंग एनिमल्स माने पोर का मतलब स्मॉल स्मॉल होल्स होते हैं। बच्चों SPONGES का नाम सुनते ही दिमाग में क्या आता है? बर्तन धोने वाला स्पॉन्ज, गाड़ी साफ करने वाला स्पॉन्ज, जो कुशन्स के अंदर होता है स्पॉन्ज, तो वो सब SPONGES हमारे दिमाग में आते हैं। ऑलराइट, वैसा ही ANIMAL KINGDOM के अंदर एक एनिमल है। ऑलराइट, जैसे हमारे जो घर में यूज होते हैं SPONGES, उनके अंदर छोटे-छोटे होल्स होते हैं ना, वैसे ही इस एनिमल के अंदर भी क्या होते हैं, होल्स होते हैं। हम जो यूज करते हैं स्पॉन्ज, उसका, उसके अंदर जो होल्स होते हैं उसका क्या पर्पस होता है? पानी को होल्ड करना, है ना। इस स्पॉन्ज का क्या काम है? ये भी क्या करता है, पानी को होल्ड करेगा और पानी को क्या करेगा, इन एंड आउट, उसका काम करेगा ये। Alright, so pore bearing animals हैं। पोर बियरिंग मतलब इनके ऊपर, बॉडी के ऊपर कुछ पोर्स प्रेजेंट होंगे। ऑलराइट, कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर होगा। बेस है, बेस के साथ अटैच रहेगा इस तरीके से। छोटे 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 इसमें क्या रहेंगे, होल्स रहेंगे, पोर्स रहेंगे। ये क्या है, पोर्स। ये भी क्या है, पोर। छोटे छोटे बॉडी के सराउंडिंग में क्या रहेंगे, पोर रहेंगे और एक ऊपर बड़ा सा पोर रहेगा। ठीक है, आगे क्या कह रहे हैं, प्लांट लाइक क्रिएचर्स हैं। इनका जो देखने में स्ट्रक्चर है वो प्लांट के जैसा है। Then aquatic, तो पानी में रहते हैं वो, तो हमें फर्स्ट स्लाइड से क्लियर हो गया था, है ना। क्या था ये, पूरा पानी के अंदर हम आज डुबकी लगा रहे हैं। पानी के अंदर के जितने भी जीव जंतु हैं उनमें से जो सबसे प्रिमिटिव टाइप ऑफ एनिमल है PHYLUM PORIFERA, उसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं, है ना। So they all are aquatic, पानी के अंदर रहने वाला है PHYLUM PORIFERA. Then mostly marine, ज़्यादातर सी वाटर, मरीन वाटर के अंदर ही देखे जाएंगे। Then few fresh water, ज़्यादातर है मरीन वाटर, कुछ एक फ्रेश वाटर वेराइटीज भी हैं जैसे कि Spongilla. Spongilla is a fresh water sponge.
ओके, आगे दिखाऊंगी अभी तुम्हें। कमिंग नेक्स्ट, सेसाइल। सेसाइल का मतलब है बैठा रहेगा, अपनी पोजीशन जो होगी उस ऑर्गेनिज्म की वो throughout his life span, throughout his life cycle वहीं पर ही वो पोजीशन रहेगी उसकी, लोकोमोशन एब्सेंट रहेगा ऑर्गेनिज्म के अंदर, ठीक है। सीडेंट्री, सीडेंट्री का मतलब है कि किसी सबस्ट्रेटम से अटैच है वो, कुछ उसका बेस होगा, उस बेस के ऊपर वो ग्रो करेगा, ठीक है। So attach to substratum, substratum से ये अटैच रहेगा, बोलेंगे सेसाइल एंड सीडेंट्री। जैसा कि मैंने यहाँ पे बनाया, ये क्या है, एक सबस्ट्रेटम है, इसके ऊपर ये क्या है, खड़ा है, सेसाइल रहेगा, इधर उधर मूव नहीं करेगा और इसी सबस्ट्रेटम से अटैच रहेगा। Coming next, they obtain food and other substances from water entering the body. अभी मैंने क्या बोला, बॉडी के ऊपर छोटे-छोटे पोर्स हैं, उन छोटे-छोटे पोर्स का क्या फंक्शन है, पानी की एंट्री करेंगे, पानी उनके थ्रू एंटर होगा, और जब वो पानी एंटर होता है उनके थ्रू, उस पानी के साथ जो भी बोल सकते हैं कि फूड पार्टिकल्स होंगे वो उसके साथ में एंटर कर जाएंगे, जो भी नेसेसरी न्यूट्रिएंट्स होंगे वो उसके साथ एंटर कर जाएंगे। तो ये जो फूड है और बाकी का जो भी नेसेसरी सब्सटेंसेस हैं वो ये पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म कहाँ से लेगा, जो पानी इसके अंदर एंटर करेगा। देख सकते हो ये बना हुआ है एक sponge, this is a sponge, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने इसको थोड़ा सा मैग्नीफाई करके दिखाया हुआ है। यहाँ पे देखो जो छोटे-छोटे पोर्स की मैं बात कर रही थी, ये रहे वो पोर्स, कैन यू सी, ये हैं वो छोटे-छोटे पोर्स। अब क्या होता है, एरोस से क्या पता चल रहा है, वाटर की एंट्री हो रही है बॉडी के अंदर इन पोर्स से, ठीक है। और जब ये वाटर इन पोर्स के थ्रू एंटर कर रहा है, इस वाटर के थ्रू जो भी फूड पार्टिकल्स हैं या फिर जो भी नेसेसरी न्यूट्रिएंट्स हैं, they also enter in the body of the sponges. Now let us have a look at few sponges. अभी बात की ना स्पॉन्जिला की, तो दिखता कैसा है, कुछ ऐसा दिखता है। ये है हमारा Spongilla, this is Spongilla, fresh water sponge है, ठीक है। कुछ ऐसा दिखेगा। बॉडी देख सकते हो SPONGES की बॉडी कैसी है, बड़ी इरेगुलर सी बॉडी है। सिर्फ कुछ एक SPONGES हैं हमारे जो कि कैसे हैं, वेस लाइक है, है ना।
देखते हो ना, जैसा वेस्ट के जैसा स्ट्रक्चर है इसका, इस पर्टिकुलर स्पॉन्ज का। इसका भी थोड़ा थोड़ा है सिलेंड्रिकल सा स्ट्रक्चर। बाकी मोस्टली सारे के सारे इरेगुलर, असिमेट्रिकल, बड़ा ही इरेगुलर सा बॉडी रहेगा, कहीं से निकला हुआ कहीं से निकला हुआ, इस तरीके का स्ट्रक्चर रहेगा। ठीक है, नाउ दिस इज स्पॉन्जिला। एक होगा साइंटिफिक नेम, एक होगा कॉमन नेम। स्पॉन्जिला को हम प्यार से क्या बुलाते हैं? Commonly it is known as fresh water sponge, क्योंकि फ्रेश वाटर में ये ग्रो करता है। Then this is Euplectella. क्या बोलते हैं इसको? Euplectella, commonly known as Venus flower basket. देखने में ये बेहद सुंदर होता है। ठीक है, इसको आ, पहले के टाइम में इस पर्टिकुलर स्पॉन्ज को as a symbol of love भी कपल्स एक दूसरे को देते थे बिकॉज ऑफ इट्स ब्यूटी। ठीक है, then this is this particular sponge is Sycon. Commonly it is known as purse sponge. Purse sponge, purse के जैसा स्ट्रक्चर है इसका, देख सकते हो, ये देखो कुछ ऐसा सा। Then this is Cliona, boring sponge, and this one ये है बाथ स्पॉन्ज। ठीक है, बाथ स्पॉन्ज रहेगा इसका कॉमन नेम, साइंटिफिक नेम रहेगा यूस्पॉन्जिया। तो ये है बच्चों कुछ कॉमन sponges. ठीक है, नाम पता होने चाहिए तुम्हें, कॉमन नेम्स भी पता होने चाहिए। This is Spongilla, this is Euplectella, this is Sycon, this is Cliona and this one is Euspongia. Okay, so have a look. बोला ना अभी एक्वेटिक है, मरीन वाटर में ज़्यादातर देखे जाएंगे, सीडेंट्री रहेंगे, सबस्ट्रेटम से अटैच रहेंगे। तो कुछ इस तरीके के दिखते हैं ये sponges, देख सकते हो, sponges हैं ये, है ना, ये भी sponges हैं, ये sponges हैं। तो ये sponges क्या है, सबस्ट्रेटम से अटैच्ड हैं, they are sessile in structure. Then body के ऊपर देख सकते हो छोटे छोटे इनके पोर्स दिखेंगे, सीडेंट्री हैं। ठीक है, सरफेस के ऊपर प्रेजेंट रहेंगे, जो भी वाटर बॉडी होगी उसके बॉटम के ऊपर प्रेजेंट रहेंगे, सरफेस नहीं सॉरी बॉटम के ऊपर प्रेजेंट रहेंगे ये। ओके, Coming next, talking about the body symmetry of poriferans. Sponges की अगर बॉडी सिमेट्री की मैं बात करूं तो तुमने देखी है SPONGES अभी कैसी है, बड़ी उबड़ खाबड़ सी है, है ना, एसिमेट्रिकल है, कुछ सिमेट्री नहीं है, बॉडी बड़ा इरेगुलर सा है। तो क्योंकि सिमेट्री नहीं है तो वर्ड क्या यूज करते हैं हम, दे आर एसिमेट्रिक। सिमेट्री नहीं है। सिमेट्री नहीं है का क्या मतलब है, किसी भी एक्सिस से काट लो, किसी भी तरीके से कोई भी प्लेन इसकी बॉडी के थ्रू पास कर लो, हमारा स्पॉन्ज डिवाइड नहीं होगा दो इक्वल हाफ्स में। किसी भी तरीके से इसको कट करके देख लो, दो इक्वल हाफ्स के अंदर, दो आइडेंटिकल हाफ्स के अंदर ये डिवाइड नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? Body is asymmetrical. Okay, now बोल रहे हैं तो vase like and cylindrical sponges have radial symmetry. कुछ एक SPONGES होते हैं जिसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, वेस के जैसा होता है, ठीक है, वेस के जैसा जिसका स्ट्रक्चर रहेगा, जैसा कि इस पर्टिकुलर स्पॉन्ज का सिलेंड्रिकल SPONGES बोल सकते हैं, they have a radial symmetry, मतलब एक प्लेन उनको डिवाइड कर सकता है। कौन सा प्लेन है? यहां से। ओके, तो कुछ एक SPONGES हैं जिसके अंदर में रेडियल सिमेट्री देखी जाएगी। अदरवाइज कहीं क्वेश्चन भी आता है, कोई कुछ भी, if you are facing any question, या जनरली हम Poriferans को लेके चले, Poriferans की, अ, सिमेट्री के बारे में कहीं पे भी बात होती है तो वर्ड हम एसिमेट्रिकल ही यूज करते हैं जनरली। ओके, रेडियल सिमेट्री कुछ एक केसेस में अप्लाई होती है, स्पेशल केसेस के अंदर। Alright, then moving next, body plan. तो SPONGES का बॉडी प्लान कैसा है, किस तरीके से बॉडी ऑर्गेनाइज्ड है, क्या-क्या पार्ट्स हैं बॉडी में। ओके, और ये जो बॉडी प्लान हम अब पढ़ने वाले हैं ना, ये SPONGES का बड़ा ही पेक्यूलियर फीचर है, बड़ा ही सिग्निफिकेंट फीचर है जो SPONGES के अंदर देखा जाता है और उसका एक स्पेसिफिक सिग्निफिकेंस है, इंपॉर्टेंट है। Okay, so this is very very important. Now पढ़ लेते हैं अब क्या है। जैसा कि मैंने अभी बताया कि SPONGES के बॉडी का कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर होगा, देन छोटे-छोटे होल्स होंगे और उन होल्स में से क्या होगा, वाटर बॉडी के अंदर एंटर करेगा और ऊपर जो ये बड़ा सा होल होगा यहाँ पर, इससे क्या करेगा, एग्जिट करेगा। तो साइड वाले होल से क्या करेगा, वाटर विल एंटर, एंड जो ऊपर सर के ऊपर जो यहाँ पर होल लगा हुआ है, यहाँ से पानी बाहर निकलेगा, साइड से अंदर जाएगा और ऊपर से बाहर निकलेगा। इतनी बात आ गई समझ में ना। Talking about the body plan, अगर मैं वो छोटे-छोटे होल्स को नाम दूं, उन छोटे-छोटे होल्स का नाम है ostia.
Ostia are those pores जिसके थ्रू वाटर एंटर करेगा स्पॉन्ज की बॉडी के अंदर। And osculum is that opening जो मैं बोल रही हूँ ना, यहाँ पर टॉप के ऊपर प्रेजेंट है, बड़ी सी ओपनिंग जहां से पानी एग्जिट लेगा। So osculum is that. So numerous ostia are present, बहुत सारे ostia और एक osculum is present. ठीक है, ostia में से वाटर क्या करेगा, बॉडी के अंदर यहां से एंटर करेगा। किया एंटर, यहां से भी आया, यहां से भी आया, आकर क्या लेके आएगा साथ में, खाना पानी लेके आएगा, पानी तो है ही, न्यूट्रिएंट्स लेके आएगा, फूड लेके आएगा, सारी चीजें लेके आएगा। ठीक है, लाने के बाद जो भी काम की चीज़ है वाटर में से वो ले ली जाएगी और जो भी वाटर बच जाएगा उसको बॉडी से बाहर फेंक देंगे हम। किसके थ्रू फेंकेंगे, osculum के थ्रू फेंकेंगे। अब बच्चों ये जो सेंटर में दिख रही है ना cavity है ना, सेंटर में ये कुछ खाली खाली सा दिख रहा है, ये खाली खाली क्या है, पानी को जाने के लिए रास्ता है। बेसिकली बॉडी का स्ट्रक्चर कैसा है, बॉडी का प्लान कैसा है, अगर मैं बात करूं तो ये साइड में तो क्या है, बॉडी की लाइनिंग्स हैं और सेंटर में से क्या है, स्पॉन्ज अंदर से खोखला है, खाली है। इस पर्टिकुलर पिक्चर को देखो, बात कुछ ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी। देख सकते हो यहाँ पे तो क्या है, osculum है, ये बड़े वाला वो पोर है जिसमें से पानी बाहर निकलेगा, और अंदर देखो यहाँ पे खाली है, खाली है, खाली है, अंदर से होलो है। इस होलो cavity के लिए वर्ड यूज करते हैं हम spongocoel. तो spongocoel is that cavity जिस cavity के अंदर हमारा जो पानी है it is going to enter and यहाँ से फ्लो करता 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 ऊपर osculum से वो बाहर निकल जाएगा। तो सबसे पहले कहाँ से वाटर एंटर करेगा, ostia से एंटर करेगा। एंटर किया, कहाँ पे जाएगा, spongocoel में जाएगा। So this is number one, this is number two and finally through the osculum water is going to leave out, है ना। तो बॉडी प्लान ऐसा है कि बाहर एक लाइनिंग है और अंदर से क्या है, होलो cavity है, जिसको हम बोलेंगे spongocoel. मूविंग ऑन, नेक्स्ट जो हम पढ़ने वाले हैं कैरेक्टर sponges का, वो है बॉडी वॉल। बॉडी वॉल के बारे में पढ़ेंगे। अब बॉडी वॉल कैसा है, तो अभी हमने पढ़ा ना Poriferans का क्या है, बाहर क्या है, वॉल है, अंदर क्या है, cavity है। वॉल में क्या है, होल, होल्स हैं, जिन होल से पानी अंदर एंटर कर रहा है, cavity से बाहर निकल रहा है। कुछ ऐसा एरो से पानी बाहर है ना, वेट, सो, यहाँ से पानी बाहर, इधर से पानी अंदर, है ना। तो इस तरीके से हमने अभी तक पढ़ा। अब पढ़ रहे हैं बॉडी वॉल। ये जो बॉडी वॉल थी ये किस किस्म की है, ठीक है। तो बॉडी वॉल की लेयर्स के बारे में पढ़ेंगे, कितनी लेयर्स हैं इसके अंदर, उन लेयर्स के अंदर कौन-कौन से सेल्स प्रेजेंट हैं, ये फलाना फलाना सेल्स अगर प्रेजेंट हैं तो उनके फंक्शंस क्या हैं। One by one will deal with all the layers which are there. So तीन लेयर्स के बारे में हम पढ़ेंगे, वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले है सबसे बाहर वाली layer pinacoderm. So pinacoderm, it is the dermal layer. Dermal यानी कि सबसे बाहर रहेगी स्पॉन्ज की बॉडी के, ये वाली लेयर, ठीक है। उसके बाद अगली लेयर कौन सी है? अगली लेयर है कोआनोडर्म। अब अगर मैं कोआनोडर्म की बात करूं, आगे लिखा है gastral layer. Gastral word is related to digestion, है ना। तो ये लेयर जो है वो सबसे अंदर रहेगी और डाइजेशन का कहीं ना कहीं इसका रोल रहेगा, ठीक है। तो ये वाली जो लेयर है, इतनी लेयर, ये कौन सी है? कोआनोडर्म। अंदर वाली, सबसे अंदर वाली layer, it is the outermost layer, it is the innermost layer. Then mesohyl. Mesohyl क्या है? ये हमारी मीजोहयाल क्या है? मीजेनकाइम है इसके अंदर, and it is the layer which is in between the pinacoderm and choanoderm. Pinaco और कोआनो के बीच में, मिडल में क्या है? मेसेनकाइम लेयर, ठीक है। तो ये वाली, दिस पोर्शन इज मेसेनकाइम, ठीक है। तो पिनाकोडर्म ये बाहर का येलो वाला पोर्शन, कोआनोडर्म अंदर का ब्लू वाला पोर्शन और मेसोहयाल लेयर ग्रीनिश पोर्शन। इतनी बात आई समझ? आगे चलते हैं, वन बाय वन सभी के सेल्स के बारे में हम बात करेंगे कि कौन-कौन से सेल्स प्रेजेंट है। पिनाकोडर्म के अंदर जिस, जो कि आउटरमोस्ट लेयर है, दो किस्म के सेल्स इसके अंदर प्रेजेंट है। पिनाकोडर्म लेयर का नाम और दो ही पी है आगे सेल्स का नाम। पिनाकोडर्म के अंदर एक तो प्रेजेंट है पिनाकोसाइट्स और दूसरे पोरोसाइट्स, है ना। Pinacocytes and porocytes. So these two are the type of cells which are present in the pinacoderm. तो अगर मैं वन बाय वन बात करूं पिनाकोसाइट्स की, तो पिनाकोसाइट्स क्या है? They are flat cells. ये जो सेल्स दिख रहे हैं ना, ये चपटे, फ्लैट। ओके, ये जो फ्लैट सेल्स हैं ये क्या है? पिनाकोसाइट्स। ओके, बॉडी को स्ट्रक्चर प्रोवाइड करेंगे, आउटर मोस्ट लेयर रहेगी। देन कमिंग नेक्स्ट पोरोसाइट्स। तो फ्लैट वाले तो क्या हो गए? फ्लैट वाले हो गए हमारे पिनाकोसाइट्स, और जो ओवल हैं थोड़े से देख सकते हो यहाँ पे, ये जो सेल है ये कैसा है? थोड़ा सा ओवल है, क्योंकि ओवल है स्ट्रक्चर में इसलिए इसको हम बोल रहे हैं स्ट्रक्चर ओवल है, पोरोसाइट बोलेंगे। पोरोसाइट बेसिकली इसलिए बोल रहे हैं बिकॉज पोर की लाइनिंग इसके थ्रू है। जो पोर को सराउंड करेंगे सेल्स उसको हम बोलेंगे पोरोसाइट्स। ओवल है स्ट्रक्चर में और पोर को सराउंड करेंगे, नाम रखा है पोरोसाइट्स। नेक्स्ट कोआनोडर्म, गैस्ट्रल लेयर है। ओके, डाइजेशन इसके अंदर होगा, डाइजेशन का फंक्शन परफॉर्म करेगी ये। सेल्स जो इसके अंदर देखे जाएंगे एक ही किस्म के सेल्स देखे जाएंगे, कोआनोसाइट्स यानी कि कॉलर सेल्स। तो पिनाकोडर्म के अंदर दो पी प्रेजेंट थे, कोआनोडर्म के अंदर एक सी प्रेजेंट है। ठीक है, choanoderm collar cells are present. Now ये कॉलर सेल्स हैं ये वाले, ये देखो, ये कॉलर सेल्स क्या करते हैं? बेसिकली डाइजेशन का फंक्शन परफॉर्म करते हैं। And these collar cells are the peculiar characteristics of phylum Porifera. अक्सर सवाल पूछे जाते हैं हमारे कॉलर सेल्स के ऊपर, किस तरीके से काम कर रहा है, स्ट्रक्चर कैसा है, इसके regarding. So this particular area is very very important. Choanoderm को ध्यान से सुनना। तो कोआनोडर्म्स के अंदर जो हमारे प्रेजेंट रहेंगे choanocytes, कॉलर सेल्स, उनका फंक्शन रहेगा डाइजेशन का। Next is mesohyl layer. Mesohyl layer is the in between layer which is in between the pinacoderm and choanoderm. Pinacoderm और कोआनोडर्म के बीच में एक हमारा मैट्रिक्स रहेगा इन बिटवीन, जो कि क्या रहेगा, जेल लाइक स्ट्रक्चर रहेगा, नॉन सेल्यूलर रहेगा, नॉन सेल्यूलर जिलेटिनस स्ट्रक्चर। ठीक है, अब इस स्ट्रक्चर के अंदर क्या देखा जाएगा, इसके अंदर देखा जाएंगे spongin fibres और spicules. देख सकते हो यहां पर दिख रहे हैं ये तीखे तीखे, these are spicules.
स्केलेटन प्रोवाइड करते हैं ये स्पॉन्ज को, ठीक है। और कुछ धागे धागे के जैसे spongin fibres होते हैं, वो भी यहाँ पर कुछ इस तरीके से ऐसे दे आर प्रेजेंट, धागे धागे फाइबर्स के जैसे होते हैं। Okay, then amoebocytes. Amoebocytes are the cells which are present in mesenchyme layer. कैसे होते हैं? अमीबा लाइक सेल्स होते हैं। कैसे होते हैं? अमीबा लाइक। ओके, तो amoebocytes are amoeba like cells which are present in mesenchyme layer. Okay, अब इन अमीबोसाइट्स का क्या काम रहता है? ये क्या करेंगे? फूड को, जो भी फूड कैप्चर करेंगे उसको आगे कॉलर सेल को पास ऑन कर देंगे। जो भी फूड ये इनकमिंग वाटर से कैप्चर करेंगे या जो भी ऐसा न्यूट्रिएंट रहेगा, कुछ भी नेसेसरी सब्सटेंस है कोआनोडर्म को पास करना है या इधर उधर पास करना है, they are going to pass. Okay, then amoebocytes में से ही एक अमीबोसाइट क्या होता है? Archaeocyte. These archaeocytes play a significant role कहां पर? इन रिप्रोडक्शन। टोटिपोटेंट रहेगा नेचर में, टोटिपोटेंट यानी ये बॉडी का हर एक सेल बना सकता है। तो अमीबोसाइट्स में से ही एक सेल बन जाएगा आर्कियोसाइट्स और आ जाएंगी उसके पास super powers, it will become totipotent and it will be able to develop into any cell of the body. Body के किसी भी सेल में ये डिवाइड हो सकता है, कोई भी सेल ये बन सकता है बेसिकली। सो आर्कियोसाइट से बेसिकली sponges की पूरी की पूरी बॉडी बन सकती है। Next is our canal system. अब पढ़ेंगे sponges के canal system के बारे में। canal system भी एक पेक्यूलियर कैरेक्टरिस्टिक है sponges का। Poriferans का के अंदर ही canal system देखा जाएगा और कोई ऐसा एनिमल नहीं है जिसके अंदर canal system देखा जाता है। तो होता क्या है canal system? बेसिकली ये पता होना चाहिए सबसे पहले तो what is a canal. Normally canal word किस चीज़ के लिए हम यूज़ करते हैं? Canal word is used for any passage of water. कोई नदी, कोई नाला, कहीं से पानी गुजर रहा हो, उसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं कैनाल। तो अब स्पॉन्ज की बॉडी में ऐसा क्या है? We have seen कि स्पॉन्ज की बॉडी के आउटर साइड पर क्या है, छोटे छोटे पोर्स हैं और उन पोर्स से क्या होगा, वाटर अंदर एंटर करेगा। जिस स्पेस में वो एंटर कर रहा है that space is known as canal, right. और उस कैनाल को हम sponges में क्या बोलते हैं, spongocoel बोलते हैं। तो जो spongocoel है उसको कंपेयर किया जा रहा है कैनाल के साथ, और उस spongocoel का जो नेटवर्क है बाहर वाले पोर्स के साथ उसको बोला जा रहा है canal system. सो यहां पर एक तो ये रहा हमारा सेंटर में ये क्या है? Spongocoel. और spongocoel किससे कनेक्टेड है? डर्मल ostia, जो बाहर वाले ostia हैं, और एक जो मेन वाटर के आउटलेट के लिए osculum है। ठीक है, तो इसके साथ जो इसका कनेक्शन है, जो नेटवर्क है, उसको हम बोलते हैं canal system. The body of sponge is organized in such a manner as to form a complex system of pores and canals. जो स्पॉन्ज की बॉडी है वो इस तरीके से ऑर्गेनाइज्ड है कि उसने एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम बनाया हुआ है पोर्स का और कैनाल्स का। पोर्स हो गए ये वाले, ठीक है, ये वाला, और कैनाल हो गया ये, मिलके बनाया canal system. ओके, तो अगर मैं canal system की बात करूं कि स्पॉन्ज की बॉडी में canal system होता है, ये मैंने बोला, तो इस canal system का स्पॉन्ज की बॉडी में क्या सिग्निफिकेंस है, क्या इंपॉर्टेंस है? तो canal system के चार इंपॉर्टेंस रहेंगे, चार फंक्शन ये परफॉर्म करेगा। क्या क्या करेगा? सबसे पहले फूड गैदरिंग, खाने को गैदर करने में, कैप्चर करने में canal system की इंपॉर्टेंस रहेगी। ओके, उसके बाद रेस्पिरेटरी एक्सचेंज, तो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन का ही यूज करेगा ना ये। Porifera is going to use dissolved oxygen for purpose of respiration. तो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन को भी जो इनटेक करेगा ऑक्सीजन का, वो कौन करेगा? हमारा canal system ही करेगा। ओके, then अब फूड की गैदरिंग हुई, खाना जो भी रिक्वायर्ड था, जो भी फूड एनगल्फ किया, उस एनगल्फ फूड में से जो भी मैटर यूजफुल था उसको बॉडी क्या कर लेती है स्पॉन्ज की, it is going to uptake, और जो भी अनडाइजेस्टेड मैटर रह जाएगा उसको क्या करेंगे, बॉडी से बाहर फेंकेंगे। अब वो भी तो वाटर के थ्रू ही बाहर निकलेगा ना, तो वाटर के थ्रू यानी canal system के थ्रू। तो canal system के थ्रू वो पानी के थ्रू वाटर जो भी वेस्ट मटेरियल है हमारा बॉडी से बाहर निकल जाएगा। तो वेस्ट रिमूवल में भी ये हेल्प करने वाला है। Then transfer of sperms. Now sponges के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखी जाएगी, जिसके अंदर फीमेल के अंदर एग प्रोडक्शन होगा और मेल के अंदर स्पर्म प्रोडक्शन होगा। तो एग और स्पर्म की जो प्रोडक्शन हो रही है वो gametes बन गए। अब ये gametes के फ्यूजन के लिए बेसिकली internal fertilisation देखी जाती है SPONGES के अंदर। internal fertilisation में क्या होता है, ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर क्या होगा, Fertilisation होगा। उसके लिए sperms को क्या करना पड़ेगा, बॉडी के अंदर जाना पड़ेगा। कैसे जाएगा, पानी के थ्रू जाएगा। तो canal system में वाटर के थ्रू sperms भी SPONGES की बॉडी में एंटर कर जाते हैं और it results in fertilisation. तो चार फंक्शंस रहेंगे, food gathering, respiratory exchange, waste removal and transfer of sperms. देख सकते हो ये है हमारा spongocoel, ये है हमारे ostia. Ostia क्या है, छोटे छोटे वाले पोर्स हैं, और ये है क्या है, osculum, जो कि एक बड़ी सी ओपनिंग है। इन सब का इंटरकनेक्शन मिलके क्या बनाता है, canal system. Okay, next is digestion. अगर मैं डाइजेशन की बात करूं कि स्पॉन्ज की बॉडी में डाइजेशन किस तरीके से होता है, तो you are having a rough idea by now कि SPONGES के डाइजेशन का रिलेशन collar सेल्स के साथ है, है ना। Collar cells are responsible for digestion in sponges. Sponge, आप क्या कह रहे हैं, sponges are filter feeders. Filter feeders का क्या मतलब होता है, खुद से सोच के देखो। फिल्टर फीडर यानी कि कुछ छान के खा रहा है, जो भी वाटर आएगा उसमें से फिल्टर करेगा किस चीज को, फूड पार्टिकल को, और then sponge is going to uptake it. ठीक है, तो बोल देंगे फिल्टर फीडर है। ओके, then क्या कह रहे हैं, food particle is taken up. अब ये जो फिल्टरिंग हो रही है, ये जो फूड का अपटेक हो रहा है, ये कौन कर रहा है, it is done by choanocytes. Collar cells जो होंगे सबसे इनर लाइनिंग में जो प्रेजेंट होंगे स्पॉन्ज के, they are responsible for the uptake of food. Okay, क्या होता है, collar सेल्स की यहां पर इस पर्टिकुलर लेयर पर म्यूकस लाइनिंग प्रेजेंट होती है, और म्यूकस लाइनिंग क्या करेगी, फूड को होल्ड कर लेगी। ठीक है, स्टिकी होती है ना नेचर में, तो फूड को अपने साथ चिपका लेगी। Then intracellular digestion is seen. Intracellular digestion का क्या मतलब है, एक ही सेल के अंदर डाइजेशन होगा। कौन से सेल में होगा, कोएनोसाइट में होगा। ठीक है, तो देख सकते हो यहाँ पर particles of food are drawn into the collar to become trapped and then engulfed by the cell body and digested in the food vacuoles. तो क्या होगा, सबसे पहले जो भी पानी आएगा उस पानी के through food particles trap, wait a minute, food particles trap हो जाएंगे।
किसके अंदर? कॉलर सेल्स के अंदर, and then engulfed by the cell and digested in the food vacuole. तो पहले ट्रैप होगा, फिर कॉलर सेल उसको क्या करेगा? एंगल्फ कर लेगा और फिर उसको क्या कर देगा? डाइजेस्ट कर देगा। जो भी वेस्ट मटेरियल होगा उसको बाहर फेंक देगा पानी के थ्रू, spongocoel से होता हुआ, osculum से होता हुआ बॉडी से बाहर। So this is the digestion process in sponges. Intracellular digestion होगा। दो चीजें याद करनी है तुमने डाइजेशन के केस में, पहली चीज intracellular डाइजेशन, दूसरी चीज filter feeder, feeders. Filter feeders और intracellular डाइजेशन दोनों चीजें याद रखनी है। मूविंग ऑन, नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक के बारे में जो हम पढ़ेंगे वो होगा स्केलेटन। तो स्केलेटन कैसा होता है Poriferans के अंदर? तो sponges have an internal skeleton known as endoskeleton. Internal skeleton present होगा जिसको क्या बोलेंगे? एंडोस्केलेटन बोलेंगे। अब ये एंडोस्केलेटन बना किस चीज का होगा? जब हमने बॉडी लेयर्स की थी तो सेंटर वाली लेयर की थी, सेंटर वाली लेयर का क्या नाम था? मीजोहियाल। उस पर्टिकुलर मीजोहियाल के अंदर मैंने बात की थी spicules और spongin fibres प्रेजेंट है, है ना। तो ये जो यहाँ पर spicules और spongin fibres प्रेजेंट हैं, they serve as endoskeleton for the sponge. Okay, comprises of spicules and spongin fibers. क्या चीजें हैं स्केलेटन में? spicules और spongin fibres, दो चीजें याद रखनी है। फंक्शन क्या है? तो जो आम स्केलेटन सिस्टम का फंक्शन होता है वही इसका होगा। क्या करेगा? सपोर्ट प्रोवाइड करेगा। So it is going to provide support. Then अगर मैं spicules के कॉम्पोजिशन की बात करूं, किस चीज के बने हुए हैं, spongin fibres के कॉम्पोजिशन की बात करूं, दे कैन बी कैलकेरियस और सिलेशियस। कैल्शियम के भी बने हो सकते हैं और सिलिका के भी बने हो सकते हैं, ठीक है। तो ये बात रही स्केलेटन की। Moving on, next is reproduction. Reproduction की अगर मैं बात करूं तो sponges are hermaphrodite. Hermaphrodite का मतलब क्या होता है? hermaphrodite मतलब एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर male reproductive system is also present and female reproductive system is also present. पर अभी पीछे तो मैंने बोला कि स्पर्म जो है वो बाहर से एंटर करता है वाटर के थ्रू, होता बाइसेक्सुअल है ऑर्गेनिज्म, दोनों sexes are present inside one organism, but जो फ्यूजन होगा gametes का वो एक ही इंडिविजुअल के अंदर नहीं होगा, बाहर से स्पर्म आएगा और वो फ्यूज करेगा एग के साथ। ऑलराइट, ये किसका सिनेरियो है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का। ओके, अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करूं तो वो भी प्रेजेंट रहती है sponges के अंदर, उसकी भी बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सेक्सेस आर नॉट सेपरेट, मतलब मेल और फीमेल नहीं होंगे, एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर दोनों सेक्सेस प्रेजेंट होंगे। टर्म हम यूज करते हैं इसके लिए hermaphrodite, that is eggs and sperm produced within same individual. Now fertilization is internal. Fertilization क्या है? Internal है, मतलब फ्यूजन जो है मेल और फीमेल गैमीट का, that is inside the body, not inside the water. ज्यादातर देखा जाता है जो एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं, पानी के अंदर रहते हैं, उन केसेस में फ्यूजन जो होता है gametes का, Fertilisation जो होता है ज्यादातर पानी के अंदर होता है। Water is used as a medium to carry the gametes and fertilization, fertilization also takes place inside the water. But sponges के केस में ऐसा नहीं होगा, Fertilisation बॉडी के अंदर होगी, it is internal. Okay, then development is indirect. Development क्या रहेगी? इनडायरेक्ट रहेगी। इनडायरेक्ट का क्या मतलब है? इनडायरेक्ट का ये मतलब है कि Fertilisation से जो जाइगोट बनेगा वो डायरेक्टली हमारा जो बोल सकते हैं कि एडल्ट इंडिविजुअल है वैसा नहीं बनेगा उससे directly. It is going to involve some larval stages जो कि आगे ट्रांसफॉर्म होके क्या बनाएंगी? एडल्ट बनाएंगी। So larval stages are seen inside sponges, और ये जो लार्वल फॉर्म्स होती हैं they are free swimming. Basically होता क्या है, internal fertilisation हुई, यहाँ पर क्या हुआ ये देखो, इधर से शुरू करते हैं। Adult sponge releases sperm cell. इस वाले स्पॉन्ज ने क्या किया, स्पर्म रिलीज किए, और इस वाले स्पॉन्ज की बॉडी के अंदर ostia के थ्रू sperms एंटर किए। इसके जो यहाँ पर छोटे-छोटे होल्स होंगे, उन छोटे-छोटे होल्स में से स्पर्म अंदर एंटर कर गया। The sperm enter another sponge, sperm cell fertilizes an egg cell. इस स्पर्म का फ्यूजन हो गया किसके साथ? एग के साथ, बोलते हैं fertilisation. Then a larva develops. अब इसकी बॉडी में क्या होगा, स्पॉन्ज की बॉडी में लार्वा डेवलप हो जाएगा। अब ये लार्वा बॉडी के अंदर डेवलप नहीं होगा, further development is going to take place outside the body in the water.
Free swimming larva is formed as a result of fertilization. तो जो लार्वल स्टेज होगी, वो जो यहाँ पर लार्वल स्टेज होगी, ये लार्वल स्टेज क्या है? This is a free swimming larva. Larval forms जो देखी जाएंगी, पैरेन्काइम्यूला एंड एम्फीब्लास्टुला। तो पैरेन्काइम्यूला और एम्फीब्लास्टुला लार्वा जो होता है sponges के अंदर देखा जाता है। अक्सर सवाल पूछ लेते हैं किस तरीके का लार्वा sponges के अंदर देखा जाता है, ऑप्शंस आ जाते हैं and you have to pick one out of them. Okay, so this is important. Then larva develop हो गया, आगे क्या बोल रहे हैं? Water current carries away the larval larva aways. Water current जो होगा वो पानी के बहाव से उस लार्वा को आगे ले जाएगा। फिर क्या होगा? Larva settles on a hard surface. याद करो बच्चों, पहली स्लाइड में क्या बोला था? Larva is attach to substratum, sedentary होगा, किसी सरफेस से अटैच होगा। Because it is attach to surface, तो लार्वल फॉर्म भी क्या करती है, कोई रॉक, कुछ भी ऐसा सरफेस ढूंढती है, कोई भी बड़ा सा पत्थर, कोई भी rock, any rock surface, any other surface, और वहां पर जाकर क्या करती है, अटैच कर लेती है अपने आप को, और फर्दर डेवलपमेंट उस रॉक से, उस सबस्ट्रेटम से स्टार्ट होगा। Okay, the larva settles on a hard surface and develops into an adult sponge, और आगे जाकर वो एक अडल्ट स्पॉन्ज में डेवलप हो जाएगी। ओके, तो ये रही कहानी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। अब आगे चलते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी बहुत बेहतरीन तरीके से देखा जाता है sponges के अंदर। तीन तरीके से देखा जाएगा। कौन-कौन से तीन तरीके से? पहला बडिंग, दूसरा fragmentation, तीसरा गेम्यूल फॉर्मेशन। अब ये जो गेम्यूल फॉर्मेशन है, it is a peculiar characteristic of sponges. जहां जहां बोल रही हूं ना peculiar characteristic, significant characteristic, note करते चलो, because वो चीज Poriferans को ही रिस्ट्रिक्टेड है, वो पर्टिकुलर कैरेक्टर Poriferans के केस में ही देखा जाएगा और यहीं से सवाल बनते हैं। जो चीज इस पर्टिकुलर फाइलम में देखी जाएगी वही चीज पूछेगा एग्जामिनर। ऑलराइट, तो gemmule formation is also And important characteristic of Poriferans. तो सबसे पहले बात करते हैं बडिंग की। बडिंग के अंदर क्या हो रहा है? अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, एक ही पेरेंट इन्वॉल्व होगा, एक ही स्पॉन्ज इन्वॉल्व होगी। ओके, क्या होता है यहाँ पर साइड में देख सकते हो, छोटा सा बड फॉर्म होना शुरू हो गया। ओके, बॉडी सरफेस से बाहर एक्सोजीनसली बॉडी के बाहर क्या हो रहा है, बड की फॉर्मेशन हो रही है। ये बड क्या कर रही है, धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी क्या हो रही है, बड़ी हो रही है। और यहाँ से एरो दिख रहा है, ये बच्चों एरो दिख रहा है, यहाँ, यहाँ से ये होगी अब डिटैच, हो गई डिटैच, टूट गई। टूटने के बाद अपना सबस्ट्रेटम ढूंढेगी, भाई सेसाइल है, सबस्ट्रेटम से अटैच रहना है, तो अलग होते ही ढूंढ लेगी कोई ना कोई सरफेस और उसके ऊपर डेवलप हो जाएगी, है ना। तो यहाँ पर ये develop. Next process is by the process of fragmentation. अब बडिंग में बड बनती है, fragmentation में फ्रैगमेंट्स होते हैं, टुकड़े होते हैं, है ना। तो fragmentation में क्या होगा, एक्सीडेंटली, एक्सीडेंटली कैसे, बाय वाटर करंट्स, पानी के बहाव से, या फिर अदरवाइज किसी तरीके से अगर स्पॉन्ज की बॉडी का कोई टुकड़ा बॉडी से अलग हो गया है, कोई फ्रैगमेंट बॉडी से डिटैच हो गया है, देख सकते हो यहाँ पर देखो ये फ्रैगमेंट डिटैच हो गया, यहाँ से डिटैच हो गया, ये बोल रहे हैं लाइन ऑफ वीकनेस। यहाँ से क्या है, इस पर्टिकुलर एरिया में ये थोड़ा सा वीक हो रहा है, क्योंकि ये वीक हो रहा है तो इस वजह से क्या हुआ, ये डिटैच हो गया। Part splitted and thrown in the thrown off the parental body, parental body से बाहर फेंक दिए जाते हैं ये पार्ट्स, क्योंकि क्या हो गए थे, कमजोर हो गए थे, पानी के बहाव से टूट गए। Now each part is going to develop into an individual sponge. Alright, इस तरीके से fragmentation का प्रोसेस भी बहुत इजीली हो जाएगा। Then last is gemmule formation. तो बच्चों जो अभी पीछे बात की थी आर्कियोसाइट्स की, कहाँ बात की थी, कहाँ बात की थी, जो हमने स्पॉन्ज की बॉडी लेयर्स के बारे में पढ़ा था, तीन बॉडी लेयर्स प्रेजेंट थी, है ना, और उन तीन बॉडी लेयर्स के अंदर हमने अमीबोसाइट कहाँ पढ़ा था, अमीबोसाइट हमने पढ़ा था बीच वाली जो हमारी मीजोहियल लेयर है। देख लेते हैं एक बार, ये देखो, यहाँ पर हमने पढ़ा कि एमीबॉइड सेल्स आर प्रेजेंट, है ना, अमीबा लाइक सेल्स, और इन अमीबा लाइक सेल्स में से कुछ सेल्स आगे आते हैं and they participate in gemmule formation. कैसे? Because they are totipotent in nature. नाम पड़ता है उनका आर्कियोसाइट्स, सुना था? अब ये आर्कियोसाइट्स बॉडी के अंदर गेम्यूल फॉर्मेशन कर लेते हैं। कैसे करेंगे गेम्यूल फॉर्मेशन? स्पॉन्ज की बॉडी के अंदर बड फॉर्मेशन बच्चों कैसे होता है? बॉडी, सपोज ये स्पॉन्ज की बॉडी है, तो स्पॉन्ज की बॉडी के बाहर तो जब कुछ बना तो उसको हमने बोल दिया एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के मायने में कि ये तो बड बन गई, ठीक है, और वो बड आगे जाकर डिटैच हो जाएगी। अगर इस पर्टिकुलर इवेंट को जब बॉडी से बाहर की तरफ कुछ फॉर्म हो रहा है, इस तरीके से उभर के कुछ निकल के आ रहा है और वो फॉर्म हो रहा है, that is exogenous, that is exogenous. और जब अंदर की तरफ कुछ होता है, जैसे कि ये स्पॉन्ज की बॉडी है, बॉडी के अंदर कुछ ऐसा हुआ, इसको बोलते हैं एंडोजीनस। होता क्या है, वो आर्कियोसाइट्स, जो आर्कियोसाइट्स बॉडी के अंदर मीजोहियाल लेयर में प्रेजेंट हैं, यहाँ पर वो इकट्ठे हुए, इकट्ठे होकर क्या किया इन्होंने, एक इस तरीके के कप लाइक स्ट्रक्चर के अंदर, कप लाइक स्ट्रक्चर है ना, इस कप लाइक स्ट्रक्चर के अंदर ये सारे के सारे क्या हो गए, ट्रैप हो गए। So these cells, these cells are archaeocytes. और ये आर्कियोसाइट्स का मैंने नेचर बताया था, कैसा नेचर होता है, they are totipotent in nature. Totipotent यानी टोटल पोटेंसी। टोटल पोटेंसी का मतलब बॉडी का कोई भी सेल ये सेल्स बना लेंगे। दे आर स्टेम सेल्स जो अभी डिफरेंशिएट नहीं हुए हैं बॉडी के अंदर। बॉडी का कोई भी सेल टाइप ये सेल्स बना सकते हैं। तो archaeocytes are form, are collaborated and they are body के अंदर क्या होगा, स्पॉन्ज की बॉडी के अंदर कैप्चर हो जाएंगे कप लाइक स्ट्रक्चर के अंदर, हम बोलेंगे gemmule formation has occurred. Now this gemmule formation helps the sponge to tide away the unfavourable conditions. होता क्या है, इस प्रोटेक्टिव कवरिंग के अंदर आर्कियोसाइट्स क्या होंगे, पड़े होंगे, और जब अनफेवरेबल कंडीशंस खत्म हो जाएंगी तो ये किस में डेवलप हो जाएगा, ये एक स्पॉन्ज के अंदर डेवलप हो जाएगा। So this is how gemmule formation is taking place.
तो ये थी कहानी रिप्रोडक्शन की, ठीक है। आ जाते हैं अपनी लास्ट स्लाइड पर। ऑलराइट, अब हम जो भी आज के सेशन में पढ़ा फटाफट से चुटकियों में उसको एक बार रिकैप्चुलेट कर लेते हैं। जो भी पढ़ा क्या था, sponges के जो भी कैरेक्टर्स थे उसमें से जो भी यूनिक फीचर्स थे sponges के वन बाय वन उनको देखते हैं। तो सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज sponges की बॉडी के ऊपर पोर्स प्रेजेंट होते हैं छोटे-छोटे all over the body. Alright, बोला था pore bearers होते हैं, है ना। Then cellular level of body organisation, इनकी बॉडी के अंदर सेल एग्रीगेशन होता है, बहुत सारे सेल्स multicellular होगा, सेल एग्रीगेट होंगे बट कोऑर्डिनेट मैनर में परफॉर्म करेंगे। देखा हमने choanocytes हैं, अमीबोसाइट्स हैं, पोरोसाइट्स हैं, है ना। इस तरीके से इनका कोऑर्डिनेटेड मैनर में क्या चल रहा है, काम चल रहा है, बट टिश्यू फॉर्मेशन नहीं हुआ है। तो cellular level of body organisation. Then canal system, canal system सिर्फ और सिर्फ Poriferans के अंदर ही देखा जाता है। तो canal system is also a unique feature to Porifera. Then lack of mouth and digestive cavity, mouth is also absent, सिर्फ छोटे छोटे होल्स प्रेजेंट है या फिर यहाँ पर एक बड़ा सा होल प्रेजेंट है। इन होल्स के अलावा कुछ नहीं है बॉडी के अंदर, ठीक है। तो माउथ जैसा कुछ भी नहीं है और डाइजेस्टिव कैविटी जैसा भी कुछ भी नहीं है। एक ओपन कैविटी तो ज़रूर है जहाँ से पानी बाहर निकल रहा है, ठीक है। एक कॉमन पैसेज तो ज़रूर है बट डाइजेस्टिव cavity नहीं है। डाइजेशन कहाँ हो रहा है? अंदर हो रहा है, intracellular हो रहा है। कौन से सेल में हो रहा था? कोएनोसाइट में हो रहा था। Then last feature is presence of choanocytes and spongin fibres. Choanocytes कहाँ पर रोल प्ले कर रहे हैं? डाइजेशन में रोल प्ले कर रहे हैं। और spongin fibres कहाँ पर रोल प्ले कर रहे हैं? स्केलेटन प्रोवाइड करने में रोल प्ले कर रहे हैं। This was all about phylum Porifera. Phylum Porifera की कहानी यहीं तक थी। I hope this video is going to be helpful for you. See you in the next video. Till then, take care. Bye bye.